Rb official07 में आप लोगों का स्वागत है। Indian Council of Forest Research and Education की ओर से 2024 के लिए आपका बिगेस्ट नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है। Ministry of Environment Forest and Climate Change Government of India 2024 updates के बारे में आज बात करने वाले हैं। नोटिफिकेशन आपका 5/11/2024 को आपका आउट किया गया है। यहाँ पे आपका रिक्रूटमेंट नोटिस पे आप देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट, कैटेगरी और यहाँ पे आपका टेंथ एजुकेशन सेट और यहाँ एज लिमिट प्रोवाइड किया गया है। फर्स्ट में आपका यहाँ पे मल्टीटास्किंग, मल्टीटास्किंग के लिए स्टाफ के लिए एमटीएस के लिए आपका रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है। लेवल से वन का आपका पे स्केल रहने वाला है। 18,000 से आपका स्टार्टिंग प्लस आपको अदर अलाउंसेस ऐड करके आपका बेस्ट से बेस्ट पे स्केल रहने वाला है। नंबर ऑफ पोस्ट आपका 8 पोस्ट रिलीज किया गया है। You are candidate के लिए, एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए आपका you are candidate के लिए 5 पोस्ट, एसटी कैंडिडेट के लिए 2 पोस्ट, एसटी, एसटी कैंडिडेट के लिए आपका 1 पोस्ट रहने वाला है। यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका सिंपली टेंथ पास आउट है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम एज आपका 18 और मैक्सिमम एज आपका 27 यहाँ पे रहने वाला है। सेकंड में आपका लोअर डिवीजन क्लर्क, थर्ड में आपका टेक्नीशियन और टेक्नी-, टेक्निकल असिस्टेंट यहाँ पे फील्ड एंड लैब के लिए आपका रिक्रूटमेंट रिलीज किया गया है। जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस प्रकार से आपका पे स्केल रहने वाला है। लेवल 2 में आप अप्लाई करते हैं तो 19,900 से स्टार्टिंग होगा। लेवल 3 में अप्लाई करते हैं तो 21,700 और लेवल 5 में आपका यहाँ पे रहने वाला है 29,200 तक आपका पे स्केल प्लस आपको अदर अलाउंसेस ऐड करके आपका बेस्ट से बेस्ट पे स्केल रहने वाला है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपका कैटेगरी वाइज डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यहाँ पे आप टेक्निकल असिस्टेंट के लिए अप्लाई करते हैं तो 21 ईयर से लेकर आपका 30 ईयर तक आपका एज रहना चाहिए। टेक्नीशियन के लिए आपका 18 से लेकर 30, लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए आपका 18 से लेकर 27 और यहाँ पे एमटीएस के लिए आपका 18 से लेकर 27 ईयर तक आपका एज लिमिट प्लस यहाँ पे आपका एज रिलैक्सेशन भी आपको कैटेगरी वाइज यहाँ पे मिल जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप एमटीएस के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको सिंपली यहाँ पे टेंथ पास आउट होना चाहिए। 3 ईयर का आपका एक्सपीरियंस यहाँ पे कंपलसरी होना चाहिए। लोअर डिवीजन क्लर्क के लिए आपका ट्वेल्व पास आउट या टाइपिंग आपका यहाँ पे 13 वर्ड पर मिनट आपका इंग्लिश टाइपिंग 25 वर्ड पर मिनट हिंदी आपका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट आपका लिया जाएगा। उसी प्रकार से आपका सिलेक्शन प्रोसेस आपको कंप्लीट कर दिया जाएगा। यहाँ पे यार हिंदी और इंग्लिश दोनों रहना चाहिए। टेक्नीशियन फील्ड और लैब के लिए आपका 3 पोस्ट रिलीज किया गया। Ten plus two with science आपका यहाँ पे होना चाहिए। 60% आपका मार्क्स कंपलसरी रहना चाहिए। टेक्नीशियन असिस्टेंट के लिए आपका यहाँ पे बैचलर डिग्री साइंस से होना चाहिए और यहाँ पे एग्रीकल्चर या आप बायोटेक्नोलॉजी लिए हैं या फॉरेस्ट्री है, जूलॉजी है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। 4 कैटेगरी में आपका नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है।
एज रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे मिलने वाला है। S C S T candidate के हैं तो आपका फाइव ईयर का एज रजिस्ट्रेशन मिलेगा। आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो आपका टेन ईयर का, P W D S C S T candidate है तो फिफ्टीन ईयर का, एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है तो आपका थ्री ईयर का, और यहाँ पे आपका पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए है तो जो भी कैंडिडेट जिस सेंट्रल या सिविलियन पोस्ट के लिए है तो आपका यहाँ पे एज रजिस्ट्रेशन कैटेगरी वाइज यहाँ पे मिल जाएगा, आप यहाँ से देख सकते हैं। मैं आपको टेलीग्राम में आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन का पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा, आप अच्छे से देख सकते हैं। इस प्रकार से आपका यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यहाँ पे टेक्नीशियन के लिए एज लिमिट यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, आप देख सकते हैं। टेक्निकल असिस्टेंट के लिए भी यहाँ पे एज लिमिट प्रोवाइड किया गया है ट्वेंटी वन से लेकर आपका थर्टी ईयर तक। और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन फ़ी लिया जाएगा। यहाँ पे आपका रिफंडेबल नॉन रिफंडेबल यहाँ पे रहने वाला है। एमटीएस के लिए आपका टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़, यहाँ पे प्रोसेसिंग आपका टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ और टोटल आपका यहाँ पे रहने वाला है। अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए आप ओबीसी कैंडिडेट है, जनरल कैंडिडेट है तो आपका फाइव हंड्रेड रुपीज़। आप वुमेन और एस सी एस टी और एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है तो आपका टू फिफ्टी रुपीज़। आप पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो आपका कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जाएगा। लोअर डिवीज़न यहाँ पे आपका क्लर्क के लिए भी यहीं पे आपका अनरिजर्व कैंडिडेट के लिए यहाँ पे you are O B C candidate के लिए आपका वन हंड्रेड रुपीज़ और यहाँ पे आपका वुमेन है, आप एस सी है, एस टी है और एक सर्विसमैन कैंडिडेट है तो आपका five hundred rupees. P W D candidate के लिए आपका कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जा रहा है। टेक्नीशियन में भी आपका यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ आपको यहाँ पे लिया जाएगा, फाइव हंड्रेड रुपीज़, और यहाँ पे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए आपका कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लिया जाएगा। इस प्रकार से आपका डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। जो भी कैंडिडेट जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं उस प्रकार से आपका यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी भी डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। यहाँ पे आपका आठ ग्यारह दो हज़ार चौबीस से लेकर आपका तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में I I C F R E dot G V dot in में जाकर आप सिंपली चेकआउट कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। यहाँ पे आपका ट्वेंटी थर्टी एट यहाँ पे आपका पेज का नोटिफिकेशन रिलीज किया गया। जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बात है मैं आपको बता रहा हूँ, आप अच्छे से देख सकते हैं। यहाँ पे आपका यहाँ पे अप्लाई करने एडमिट कार्ड देख सकते हैं कि आपका अप्लाई करते हैं तो आधार कार्ड आपका होना चाहिए, प्रिंट आउट ये आधार कार्ड का, वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस है, पैन कार्ड है, कोई भी आपका आईडी प्रूफ यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में आप जाते हैं तो उसमें आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। यहाँ पे आपका यहाँ आपका एमटीएस के लिए आपका सिलेबस अलग है। एमटीएस के लिए आप अप्लाई करते हैं तो जनरल इंग्लिश होना चाहिए, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, नाइन्टी मिनट आपका यहाँ पे रहेगा। जनरल इंटेलिजेंट एंड रीजनिंग आपका यहाँ पे न्यूमेरिकल एबिलिटी और जनरल अवेयरनेस आपका ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आपका रहने वाला है। इस प्रकार से आप यहाँ से अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। लोअर डिवीजन क्लर्क में इंग्लिश लैंग्वेज आपका बेसिक आपका यहाँ पे रहने वाला है ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, आपका यहाँ पे जनरल इंटेलिजेंट रीजनिंग एप्टीट्यूड रहेगा और जनरल अवेयरनेस आपका सिक्सटी मार्क्स का आपका यहाँ पे टाइम दिया जाएगा।
इसी प्रकार से टेक्नीशियन के लिए आपका यहाँ पे जनरल अवेयरनेस रहेगा, मल्टी यहाँ पे आपका एबिलिटी रहेगा, रीजनिंग रहेगा, इंग्लिश रहेगा, यहाँ पे अर्थमेटिक रहेगा और बेसिक साइंस यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा। यहाँ पे 180 मिनट का आपका टाइम दिया जाएगा। वन थर्ड का आपका नेगेटिव रहने वाला है, आप अच्छे से देख सकते हैं। टेक्नीशियन का भी आपका टेक्निकल असिस्टेंट के लिए आपका general intelligent English general English arithmetic और यहाँ पे आपका जो भी जूलॉजी आपका है, आपका एग्रीकल्चर है, बायोटेक्नोलॉजी है, उस प्रकार से आपका क्वेश्चन और यहाँ पे 180 मिनट का आपका टाइम दिया जाएगा। इस प्रकार से आपका सिलेबस डिस्ट्रीब्यूट किया गया। आप अच्छे से तैयारी करके आप फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में आप अप्लाई करके एक सूटेबल गवर्नमेंट जॉब प्राप्त कर सकते हैं। 2024 के लिए आपका बिगेस्ट नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है Indian Council of Forest Research and Education की ओर से। आई होप कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। आज के लिए इतना ही।